बैरोमीटर ये एक ऐसी मशीन होती है जो कि हमें कहीं का भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर इसे मेजर करने में मदद करती है। आओ देखते हैं कि ये बनी कैसे हुई है। तो बैरोमीटर में होता है एक बाउल ऑफ लिक्विड mercury, और अगर मुझे बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर करना है तो मैं इसे ले जाके बाहर रख देने वाला हूँ। बाहर होगी एयर और उसके एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स, इसे मैंने ऐसे दिखा रखा है। फिर हम एक पतली सी लंबी सी ट्यूब लेने वाले हैं और इसे पकड़ के हम इन्वर्ट कर देने वाले हैं इस लिक्विड mercury के बाउल में, ऐसे। अब इसके बाद मैं इस ट्यूब के अंदर से सारी हवा को निकाल लेने वाला हूं ताकि इस ट्यूब के अंदर वैक्यूम जनरेट हो जाए, कोई भी एयर के एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स नहीं हो। अब अगर तुम mercury के इस लेयर पर ध्यान दो तो इसके ऊपर एक एटमॉस्फेयर है, एयर के एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स हैं। अब इन पे ग्रेविटी का एक फोर्स लग रहा होगा नीचे की तरफ, यानी कि ये एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स ये mercury के इस लेयर को नीचे की तरफ दबा रही होंगी, इस पे एक फोर्स लगा रही होंगी, जिसके कारण इस पे एक प्रेशर लग रहा होगा। और सिमिलरली mercury के इस लेयर पे ये वाली एटमॉस्फेयर ये एक प्रेशर लगा रही होगी नीचे की तरफ। लेकिन देखो, अगर तुम इस लेयर पे ध्यान दो तो इसके ऊपर तो कोई एटमॉस्फेयर है ही नहीं, इसके ऊपर तो वैक्यूम है, यानी कि इस पे कोई प्रेशर नहीं लग रहा है नीचे की तरफ। तो क्या तुम इमेजिन कर सकते हो कि अब क्या होने वाला है? मैं चाहूंगा कि तुम वीडियो को एक बार पॉज करो और खुद से सोचने की कोशिश करो। अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो आओ देखते हैं। देखो, mercury के इस लेयर पे एक प्रेशर लग रहा है जो कि इसे दबाने की कोशिश कर रहा है, और ये वाली लेयर को भी दबाने की कोशिश कर रहा है एटमॉस्फेयर। लेकिन इस लेयर के ऊपर तो काफी स्पेस है, तो क्या होगा कि ये लेयर और ये लेयर ये थोड़ी सी नीचे आ सकती हैं, और ये वाली लेयर ये अब ऊपर चढ़नी चालू कर देगी इस ट्यूब के अंदर। ये लेयर थोड़ी ऊपर एच हाइट तक आ जाएगी, और हमें पता लगाना है कि ये एच हाइट ये कितनी है, क्योंकि यही हमें बताएगी कि कितना प्रेशर है आउटसाइड। तो यानी कि हमें कैलकुलेट करना है कि mercury कितने हाइट तक ऊपर राइज की है। ये डिस्टेंस, ये इसे कुछ एच मान लेते हैं। तो आओ स्टार्ट करते हैं। देखो, स्टार्टिंग में ये लेयर नीचे जाना चालू की होगी, फिर ये लेयर ऊपर जाना चालू की होगी, यानी कि मोशन हो रहा होगा mercury के अंदर। लेकिन उसके बाद ये सब कुछ स्टैटिक हो गई होगी, बिल्कुल ही रुक गई होगी। तो हम इस कंडीशन के बात कर रहे हैं। अब देखो, जब एक बार सब कुछ स्टैटिक हो गया तो मैं क्या करने वाला हूँ कि यहाँ पे एक मासलेस एल्यूमिनियम फॉइल ये लगा देने वाला हूँ, एक मासलेस एल्यूमिनियम फॉइल। अब ये मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि मुझे दिख जाए कि मोशन हो रहा है कि नहीं, और क्योंकि मोशन नहीं हो रहा है तो यानी कि ये एल्यूमिनियम फॉइल यहीं पे रुकी रहने वाली है, इस पे नेट फोर्स जीरो रहने वाला है, यानी कि ऊपर से जो फोर्स लग रहा होगा वो बराबर होगा नीचे से लगने वाले फोर्स के, यानी कि ऊपर से जो प्रेशर लग रहा होगा ये बराबर होना चाहिए नीचे से लगने वाले प्रेशर के। नीचे से लग रहा होगा mercury का प्रेशर, नीचे से mercury ये कुछ प्रेशर लगा रही होगी, इसे लिख देते हैं पी बॉटम।
और ऊपर से भी मर्करी कुछ प्रेशर लगा रही होगी, इससे लिख देते हैं pressure from top P T. अब आओ कैलकुलेट करते हैं कि ये पी टी और पी बी की वैल्यू क्या है। मुझे ये तो पता है कि टॉप से लगने वाला प्रेशर ये बराबर होना चाहिए बॉटम से लगने वाले प्रेशर के, P T should be equal to P B. अब आओ कैलकुलेट करते हैं कि पी बी इसकी वैल्यू क्या होने वाली है। तो देखो मुझे पता है कि एक इनकम्प्रेसिबल लिक्विड में सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे सेम प्रेशर लगना चाहिए, यानी कि जो मर्करी प्रेशर यहाँ इस लेवल पे लगा रही है वही मर्करी, वही प्रेशर मर्करी इस लेवल पे भी लगाने वाली है, वही प्रेशर मर्करी इस लेवल पे भी लगाने वाली है। एक हॉरिजॉन्टल लेवल पे प्रेशर सेम लगता है, तो यानी कि ये भी बराबर हो जाने वाला है पीबी के। अब देखो यहाँ पे ऊपर से एक प्रेशर लग रहा है और वो है एटमॉस्फेयर का प्रेशर, यानी कि मैं लिख सकता हूँ इसे this is P A T M, atmospheric pressure. अब देखो क्योंकि सब कुछ स्टेशनरी है, यानी कि ये लेयर भी मूव नहीं कर रहा है, यानी कि ऊपर से लगने वाला प्रेशर ये बराबर होना चाहिए नीचे से लगने वाले प्रेशर के। अगर ये एटमॉस्फेयर का प्रेशर ये ज़्यादा होता तो यानी कि ये मर्करी की लेवल ये तो नीचे मूव कर रही होती, या फिर अगर ये बॉटम ये मर्करी का प्रेशर ज़्यादा होता तो यानी कि ये मर्करी ये तो हवा में उड़ रही होती, है ना। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, सब कुछ स्टेशनरी है, यानी कि बाहर से लगने वाला प्रेशर ये अंदर से लगने वाले प्रेशर के बराबर है। तो मैं लिख सकता हूँ कि पीबी ये बराबर हो गया पी ए टी एम के, पीबी बराबर हो गया पी ए टी एम के। अब आओ कैलकुलेट करते हैं पी टी की वैल्यू। तो अभी कुछ पिछले वीडियोस में हमने देखा था कि अगर तुम एक इनकम्प्रेसिबल लिक्विड लो और उसके टॉप सरफेस से कुछ एच डेप्थ पे प्रेशर निकालने की कोशिश करो तो उसकी वैल्यू आती है P at a depth H, ये हो जाएगा रो जी एच के बराबर, जहां पे रो ये होगी डेंसिटी ऑफ द लिक्विड और जी ये होगी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और एच हो गया depth from the top surface of the liquid. अब देखो वैसे ही इस केस में अगर तुम इस टेस्ट ट्यूब पे ध्यान दो तो यहाँ पे मर्करी भरी हुई है और ये है वैक्यूम, यानी कि कोई एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई नहीं हो रहा है, और इस टॉप सरफेस से कुछ एच डेप्थ पे हमें निकालना है कि मर्करी का प्रेशर कितना लगने वाला है। तो ये हो जाएगा P T is equal to, यहाँ पे लिख सकते हैं हम rho G H, rho G into H, जहाँ पे रो हो गई डेंसिटी ऑफ मर्करी जो कि हमें पता होगी, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इसकी वैल्यू भी हमें पता है, और एच ये तो खैर हम देख के मेजर कर सकते हैं, और ये बराबर होने वाला है, यहाँ पे हमने लिख लिया है पी बी के या फिर पी एटमॉस्फेयर के, पी एटमॉस्फेयर के, यानी कि हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर कैलकुलेट कर सकते हैं क्योंकि इन तीनों की वैल्यू हमें पता होगी आसानी से। अब मान लो कि मैं अपने बैरोमीटर को ले गया एक सी बीच पे और वहां पे मैंने कैलकुलेट की एटमॉस्फेरिक प्रेशर, इसकी वैल्यू आ गई कुछ वन एटीएम।
तो क्या तुम मुझे ये बता सकते हो कि मेरी बैरोमीटर में मर्करी का कॉलम, इसकी हाइट क्या होने वाली है? मैं तुम्हें ये भी दे रहा हूँ कि मर्करी की स्पेसिफिक ग्रेविटी ये होती है कुछ 13.6। मैं चाहूँगा कि तुम वीडियो को एक बार पॉज करो और एक बार खुद से ट्राई करने की कोशिश करो। अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो आओ देखते हैं। देखो स्पेसिफिक ग्रेविटी, सबसे पहले इसकी बात करते हैं। Specific gravity of a material ये हो जाती है डेंसिटी की ratio, density of the material जो कि यहाँ पे mercury to density of water, और ये हमें दी हुई है एज 13.6। अब इसकी बात हमने कुछ पिछले वीडियोस में की थी। अब देखो डेंसिटी ऑफ वाटर ये तो एक बहुत ही अच्छा सा नंबर है, ये तो मुझे आसानी से याद है। इसकी वैल्यू है 1000 केजी पर मीटर क्यूब, पर मीटर क्यूब। अब अगर मैं दोनों साइड 1000 से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास डेंसिटी ऑफ मर्करी इसकी वैल्यू आ जाएगी। ये होने वाली है 13.6 इंटू 1000, ये हो जाएगी 13600 केजीज पर मीटर क्यूब। अब इसकी वैल्यू मैं यहाँ पे डाल के कैलकुलेट कर सकता हूँ एच की वैल्यू। तो अब इसे करते हैं। मैं लिखूंगा डेंसिटी ऑफ मर्करी, इसकी वैल्यू हमने अभी अभी कैलकुलेट की 13600 into g acceleration due to gravity, ये होता है 9.8, और एच इसकी वैल्यू तो हमें कैलकुलेट करनी है। एच ये बराबर होने वाला है atmospheric pressure at sea beach के, और इसकी वैल्यू मैं तुम्हें दे रहा हूँ एज 1 एटीएम। अब देखो यूनिट्स का ध्यान रखना, लेफ्ट हैंड साइड में सारे यूनिट्स एसआई यूनिट्स हैं, लेकिन राइट हैंड साइड में एटीएम लिखा हुआ है। अब एटीएम को मुझे न्यूटन पर मीटर स्क्वायर इसमें कन्वर्ट करना चाहिए। न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ये प्रेशर का एसआई यूनिट हो गया ना। तो 1 एटीएम ये बराबर होता है कुछ 101325 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के। अब देखो लेफ्ट हैंड साइड में केवल एक ही वेरिएबल है एच, और राइट हैंड साइड में सिर्फ और सिर्फ नंबर्स हैं, तो यानी कि मैं एच की वैल्यू आसानी से कैलकुलेट कर सकता हूँ, और ये मैंने तुम्हारे लिए कैलकुलेट करके रखा हुआ है। एच की वैल्यू आ जाएगी 0.77 मीटर्स या फिर 77 सेंटीमीटर्स। तो यानी कि अगर तुम बैरोमीटर को लेके सी बीच पे जाओ तो ये मर्करी ये कुछ 77 सेंटीमीटर तक ऊपर तक उठ जाने वाली है। अब ऐसे ही मैं प्रेशर मेजर करने वाला हूँ। मैं इस ट्यूब पे कुछ मार्किंग्स लगा देने वाला हूँ। 77 सेंटीमीटर की ऊंचाई पे मैं लिख दूंगा कि 1 एटीएम की मार्किंग है, यानी कि अगर मर्करी इस लेवल तक आए तो यानी कि प्रेशर बाहर का 1 एटीएम है। और कुछ यहाँ पे मैं लिख देने वाला हूँ 2 एटीएम, यानी कि अगर मर्करी यहाँ तक पहुंचे तो यानी कि बाहर का प्रेशर 2 एटीएम का है। अब देखो तुम्हारे दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि मर्करी 77 सेंटीमीटर की ऊंचाई पे आके ही क्यों रुकी ये सी बीच पे। तो देखो जब मैंने वैक्यूम क्रिएट किया टेस्ट ट्यूब पे, तो यानी कि बाहर का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर था ना, ये मर्करी को दबाने लगा, ये इस पे प्रेशर लगाने लगा, ताकि मर्करी इस ट्यूब में ऊपर चढ़ने लगे।
और जब मर्करी 77 सेंटीमीटर तक पहुँच गई तो इस वॉल्यूम ऑफ मर्करी के कारण जो प्रेशर लग रहा होगा इस पॉइंट पे, ये बराबर हो गया एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, और उसके बाद मर्करी ऊपर या फिर नीचे ये मूव नहीं कर सकती है। अगर मान लो कि मर्करी इसके बाद भी थोड़ा सा ऊपर मूव कर जाती तो यानी कि मर्करी का प्रेशर, ये जो ऊपर से प्रेशर लग रहा होता पीटी, ये बढ़ जाता, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर से बढ़ जाता और इसके कारण मर्करी नीचे की तरफ गिरने लगती और ये तब तक गिरती जब तक ये 77 सेंटीमीटर पे आके रुक नहीं जाती। अब आओ एक बार रिकैप कर लेते हैं। इस वीडियो में हमने पढ़ा बैरोमीटर की फंक्शनिंग के बारे में। बैरोमीटर एक ऐसा डिवाइस है जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर कर सकता है। अब इसे बनाने के लिए हमने एक टेस्ट ट्यूब ली, एक लंबी सी ट्यूब, और उसमें वैक्यूम जनरेट की और उसे इन्वर्ट कर दिया एक मर्करी के बाउल में। अब क्योंकि बाहर से एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है जो कि इस मर्करी के लेवल को नीचे पुश करने वाला है, लेकिन यहाँ पे कोई प्रेशर नहीं होने वाला है क्योंकि यहाँ पे तो वैक्यूम था ना, तो इसलिए मर्करी इस ट्यूब में ऊपर चढ़ने लगेगी और ये कुछ एच हाइट तक चढ़ जाएगी। अब एक बार जब सारा मोशन रुक गया तो इस बॉटम मोस्ट लेयर पे ऊपर से लगने वाला प्रेशर ये बराबर होगा नीचे से लगने वाले प्रेशर के, और नीचे से लगने वाला प्रेशर ये तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर है, और ऊपर से लगने वाला प्रेशर इसे मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ as rho g H, pressure at a depth H. यहाँ पे कुछ एच डेप्थ पे इस मर्करी की प्रेशर क्या होगी। तो फिर हमने लिख दिया कि रो जी एच ये बराबर है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, और फिर हमने रो जी एच की वैल्यू कैलकुलेट कर ली और ऐसे हमें पता चल गया कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर इस पॉइंट पे क्या होने वाली है।